नमस्कार, मैं हूँ कपिल और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। अगर बात करी जाए उत्तर प्रदेश की तो समाजवादी पार्टी के सांसद shafiqur rahman barq ने बड़ा दावा किया है। उन्होंने कहा है कि आने वाले चुनाव में बीजेपी का सुपड़ा साफ हो जाएगा, 50 सीटों पर यह पार्टी जो है वो सिमट कर रह जाएगी। उन्होंने कहा कि बीजेपी की अगर बात करी जाए तो जिस तरीके से बुलडोजर के जरिए कार्रवाई की जा रही है काफी गलत है, कानून के मुताबिक कार्रवाई होनी चाहिए। इसको लेकर जो है उन्होंने कहा कि दो राय नहीं है, लेकिन जिस तरीके से बीजेपी कार्रवाई कर रही है वो कहीं ना कहीं गलत है। उन्होंने कहा कि बीजेपी खासतौर पर हिंदू मुस्लिम की राजनीति कर रही है और इसी के जरिए सत्ता में टिकी हुई है। उन्होंने कई तरह के गंभीर आरोप लगाए, राहुल गांधी का समर्थन किया। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी जो है कहीं ना कहीं देश को जोड़ने का काम कर रहे हैं और विपक्ष कहीं ना कहीं अब एकजुट होता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि विपक्ष जो है वो एकजुट तो हो रहा है, लेकिन जमीनी तौर पर तो दिखाई दे ही नहीं रहा। shafiqur rahman sambhal से सांसद हैं और उनका ये दावा फिलहाल फीका साबित पड़ रहा है। दरअसल मानव अद-, विशेष अधिकार हनन का जो नोटिस है वो राहुल गांधी को दिया गया। जिस तरीके से वो कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में पहुंचे थे, वहां उन्होंने कहा था कि संसद में जो है वो बात रखने नहीं दी जाती। लेकिन इस मुद्दे पर ना ही अखिलेश यादव उनके समर्थन में नजर आए जब उन्हें नोटिस दे दिया गया, ना ही और तमाम मुद्दों पर। हमने देखा था कि, अ, मोदी और अडानी वाले मुद्दे को लेकर भी जिस तरीके से खड़गे और राहुल गांधी संसद में गरजे थे, वहां पर भी Twitter के जरिए तो एटलीस्ट समर्थन जताया जा सकता था। चूंकि अखिलेश यादव विधायक हैं, विधानसभा में अपनी मौजूदगी दर्ज कराते हैं, ऐसे में ये देखना लाजमी होगा कि अब जो shafiqur rahman दावा कर रहे हैं उनका ये दावा कहीं फीका और गलत साबित तो नहीं हो जाएगा। क्या कुछ उन्होंने और कहा है हम आपको बताते हैं। दरअसल shafiqur rahman जो है वो लगातार अब चर्चाओं में हैं। उन्होंने कहा कि देश में अल्पसंख्यकों के साथ जुल्म हो रहा है, ये लोग हिंदू मुस्लिम के नाम पर सरकार चला रहे हैं, मुसलमानों पर जुल्म करने का जो है वो उन्होंने दावा किया। सपा सांसद ने यह भी कहा कि 2024 में 50 सीटों से ज्यादा बीजेपी पार्टी जो है वो सीटें हासिल नहीं कर पाएगी और देश के जो हालात हैं, बीजेपी और आरएसएस जो कार्रवाई कर रही है उसमें लोगों के साथ जो है वो नाइंसाफी हो रही है, ज्यादती हो रही है, जुल्म हो रहा है, यानी कि बदले की भावना यहां पर ज्यादा नजर आ रही है। आज वोट मांगने की जो बात कर रहे हैं, मुसलमानों के घर घर जा रहे हैं, क्या वो ये पूछ रहे हैं कि किस बुनियाद पर मुसलमानों के घर वो जा रहे हैं। हिंदू मुस्लिम की अगर बात करी जाए तो कैसे नफरत को दूर कर पाएगी बीजेपी, क्योंकि लगातार खाई जो है वो लगातार बढ़ रही है। मुसलमानों के लिए बजट में भी कुछ नहीं हुआ, कोई ऐलान नहीं था। मुसलमानों की तरक्की के लिए, तालीम के लिए क्या काम कर रही है बीजेपी, ये सवाल उन्होंने किया है। लोकसभा चुनाव को लेकर उन्होंने कहा कि देश की छवि बीजेपी खराब कर रही है और फिलहाल अगर बात करी जाए तो देश के अंदर जो माइनॉरिटी है उसका विकास नहीं हो रहा है। सबका साथ सबका विकास का दावा बीजेपी करती है, लेकिन फिलहाल बीजेपी की सरकार खत्म हो जाएगी और यूपी में मुश्किल से 50 सीटें आएंगी और भारत की अगर बात करी जाए तो अब सुपड़ा साफ होना बीजेपी का तय माना जा रहा है। इस तरह की बातें shafiqur rahman barq कर रहे हैं। तो आपको लगता है कि बर्क का जो दावा है वो क्या सही साबित होगा? क्योंकि बीजेपी को लेकर तमाम तरह के जो सर्वे सामने आए हैं उसमें यही कहा जा रहा है कि लगभग 300 से ज्यादा सीटें बीजेपी हासिल करेगी और धारा 370, राम मंदिर या फिर यूनिफॉर्म सिविल कोड, ये ऐसे मुद्दे हैं जिन पर बीजेपी को वोट मिलेगा और यही सर्वे बता रहे हैं। तो आपकी अपनी राय प्रतिक्रिया क्या है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। हमारी इस खास पेशकश में इतना ही। नमस्कार।